तो स्वाज कि इस वीडियों हम बात करेंगे हीरो की हीरो की हीरो इस प्लेंडर प्लस बीए सेबन इन दोनों बाइकों को पूरी हम आपको बताएंगे इन बाइकों में क्या क्या फीचर्स है क्या प्राइज है कौन सी बाइक लेना चाहिए इन दोनों में कौन सी ले यह सब मै अगर आप इस बीडियो के देख लेंगे तो चाहें आप हीरो की इस प्लेंडर प्लस लेना चाहेंगे या फिर एचेब डिलक्स सही डी सीजन आप ले सकेंगे दोसों क्योंकि मैं आपको बताऊंगा कि कम पैसे में सबसे अच्छी बाइक आपके लिए कौन सी बहतर होगी दे इन दोनों बाइकों को सबसे पहले सबस्क्राइब सब्सक्राइब मिलेंगे और यहां पर देखेंगे और इसमें आपको 19izo 8रा का टईयो बलायगा लेकिन इसमें आपको को हीरो लिखा हुआ मिल जाएगा बाकी कलर आप्सें की बात करें तो लगभग पांच से छे कलर में जब डिलक्स आपको मिलेगी यहाँ पर आप देश सकते हो आप इसका इस प्लेंडर का देखेंगे ति यहाँ पर सिर्फ हीरो का ब्राणिंग आपको मिलेगा और यह यहाँ पर आपको सेंटेंगे लेकिन यहां पर साधा रहेगा और इसमें आप देखेंगे तो यहाँ पर हीरो लिखा हुआ इस तरह से मिलेगा यह चीज़ का पी बड़िया है बाकि हाइलों बीम टर्सिक्नल हारन सर्फ इस्टार्टर केक इस्टार्टर यह दोनों बाइको पर यहां पर आगर देखेंगे पैनल पर तो इच्छे ब्लक्स रिखा मिलेगा यहां पर आपको इस प्लेंडर प्लस रिखा मिलेगा आप उसके बाद दूसरों चेसी और कंशी दोनों गाड़ियों में सेम है यानि कि डबल चेसी इसकी भी है यहां पर आप देश सित्व पावर है टार्क है इसका पैसरों उसके बाद दूसरों यहां पर अगर बात करेंगे अगर पीछे आप देखेंगे साकर यह दो बार अज़स कर सकते हैं जब रिलक्स में दो बार एज़स करने वाला दिया गया है और इसमें पांच बार अज़स करने आप इसका जो टायर ही वह च्टार का ट्यूबलेस टायर दिया गया है यहां पर इसमें आपको पूरा कबर वाला मिलेगा उसका भी पैनल नहीं लगा है ब्रेक लीबर भी दोनों गाडियों में सेम है देख सकते हैं आप अब रियर के कर हम बात करेंगे यहां पर इसमें के आप देखेंगे गाड़ी तो इस तरह से दिखेगे एचिप लेक्स और उसमें फाइवर के चेंड कबर दिया गया है इस प्लेंडर प्लस में आपको लोहे का चेंड कबर दिया गया है और पांच बर अड़ेक्श करने वाला साकर यह चीज़ प्लस पॉइंट है बाकि साइ बहुत ही बढ़िया है और यहां पर एच्छ डिलक्स पर पढ़िया सिंगल आपको मिलेगा अप पीछे की जो ते लाइट है वह आपको दोनों गारियों का इस तरह से रहेगा बलवाला ही रहेगा और यहां पर आपका नंबर प्लेट वाला पत्ती देगे है पीछे का लू इसके वाइजर पर लेगी गए लेकिन उसमें पत्ती अलग से देगे है यह चीज़ काफी अच्छा है और अब इनकी जो कर हम प्राइजिंग की बात करें तो यह आपको पचासी हजार रुपे में पड़ेगी 85-85,000 यह आपको पड़ेगी 80,000 से 81,000 मानके चलिए तो अब आप बताईए कमेंट में आपको कौन सी बाइक अच्छे लेगी दोनों बाइकों का सेम जो जो फीचर है मैंने सब बता दिया अब आप बताईए कि कौन सी चलेगी और अगर आपको वीडियो अच्छे लेगी हो तो चैनल को सबस्क्राइब करें लाइक करें सेर करें मेरे ख्याल से अगर आप कम पैसे में चाहते हैं तो चैप डिलेक्स लीजी अगर आप ट्यूबले स्टाइट चाहते हैं तो इस फिलनर आपके लिए बहतर होगा बाकिया बताईए आपको कौन सा अच्छा लगा